hello dosto, welcome to my channel. इस वीडियो में हम देखिए बोर के पैनल का वायरिंग किस तरह करना है वो सीखेंगे, जो कि एमसीबी वाला पैनल है और इसका जो है पूरा वायरिंग जल गया था, इसलिए मैंने सब सामान बाहर निकाल दिया। हम जिसका जो है पूरा सामान डबल से बिठा के इसके अंदर पूरा न्यू वायरिंग करेंगे और किस तरह करना है आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा। और आपको इतनी बारीकी से समझाया है इसमें मैंने कि आप किसी भी इस तरह का जो कोई भी अगर आपके पास इस तरह का पैनल आता है तो आप बहुत ही आसानी से इस वीडियो को देखते हुए वायरिंग उसकी कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को जो है हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है हमें यहाँ पे बॉक्स के अंदर वोल्ट मीटर बैठाना है। तो ये है मेरे पास वोल्ट मीटर, यहाँ पे इस तरह से लगा देना है इसे। और इसकी जो है इसके पीछे एक पट्टी आती है लॉक वाली, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से, ये वाली आपको इस तरह से लगा देना है और इसका स्क्रू आता है वो स्क्रू लगा देना है यहाँ पे। तो हमारा जो है ये वोल्ट मीटर जो है फिट हो गया। अब क्या करना है, हमें जो है यहाँ पे एम्पियर मीटर बैठाना है। तो ये रहा हमारा एम्पियर मीटर। तो इसकी जो पीछे की लॉक पट्टी रहती है इसको लॉक करके रखती है ये। तो देखिए एम्पियर मीटर आपको इस तरह से इसमें बिठा देना है और फिर इसके पीछे उसी तरह से लॉक लगा देना है और नट को जो है टाइट कर देना है।
नट को टाइट करने के बाद देखिए आप यहाँ पे पुश बटन बिठाना है। तो ये पुश बटन यहाँ पे बैठेगा, तो इसका जो है पीछे का आप खोल दीजिए इस तरह से और देखिए इस तरह से उसको फिट कर देना है। ये बैठने के बाद में देखिए आपको इंडिकेटर लगा देना है, जिससे हमें ये पता चलेगा जब एमसीबी हम ऊपर उठाएंगे तो मोटर हमारा ऑन हुआ। तो इस तरह से देखिए आपको जो है, इंडिकेटर वो लगा देना है।
उसके बाद जो है हमें कैपेसिटर बैठा देना है यहाँ पे। तो सबसे नीचे जो है वो रनिंग कैपेसिटर रहेगा और ऊपर जो है स्टार्टिंग कैपेसिटर रहेगा। और यहाँ पे जो है पट्टी को नट लगा देना है। ये रहा नट। कैपेसिटर के बाद जो है हमें देखिए कनेक्टर बिठा देना है। तो ये मैंने न्यू लेके आया है, जो पुराने वाला है वो जल गया था, आप देख सकते हो यहाँ से पूरा काला हो गया। ठीक है, तो ये हम ये नए वाला इसके अंदर बिठाएंगे तो यहाँ पे लग जाता है ये इस तरह से। और इसको जो है स्क्रू रहते हैं दो, वो लगा देना है। तो अब जो है हमें एमसीबी ले लेना है। और सबसे पहले हमें एमसीबी से जो है वायरिंग स्टार्ट करते हैं इसकी। आपको एक जो टू पॉइंट फाइव का वायर लेना है और देखिए इसको यहाँ पे लगाना है इस वाले पॉइंट पे और इसे जो है टाइट कर देना है। फिर आपको एक दूसरा वायर का टुकड़ा लेना है। तो देखिए एक साइड से जो इस तरह से कान बना देनी है उसको, क्योंकि हम जो इसके अंदर नट में लगाएंगे तो हमारे पास क्लिप नहीं है, तो जो है हम इसको यहाँ पे फिट करेंगे। तो इसको जो है आपको दो अलग लूप बना लेनी है और जो एक पॉइंट है उसका उसको ये वाले एमसीबी के दूसरे पॉइंट में लगाना है यहाँ पे और टाइट कर देना है। ठीक है, तो अब ये जो है एमसीबी को हम इसमें लगा देते हैं यहाँ पे।
अब देखिए हमें क्या करना है, जो ये वाला जो पॉइंट है यहाँ से जो यहाँ पे वायर आ रहा है तो हमें इस वाले पॉइंट पे कनेक्टर के इस वाले पॉइंट पे लगाना है, जो कि फर्स्ट वाला पॉइंट है यहाँ पे, और इसको जो है टाइट कर देना है। अब देखिए जो हमारा दूसरा पॉइंट बचता है उसे इस वाले जो हमारा एम्पियर मीटर है, ठीक है, एम्पियर मीटर वाले इस वाले पॉइंट पे लगाना है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक पहले वाइसर लगा देना है इस तरह से, और फिर इसको इस तरह से देखिए पेच मारना है यहाँ पे। आप चाहे तो क्लिप का भी यूज़ कर सकते हो यहाँ, और पेंचेस की मदद से थोड़ा सा हम इसे जो टाइट कर देते हैं। फिर इसके ऊपर जो है इसके ऊपर एक वाइसर लगा देना है और इसको जो है नट लगा के टाइट कर देना है। तो यहाँ पे जो है आठ नंबर का पाना आपको लेना है, आठ नंबर का पाना लगता है यहाँ पे, और इस तरह से देखिए टाइट कर देना है इसको पानी की मदद से। तो देखिए जो है मैंने टाइट कर दिया है। तो ये हमारा जो है एक सर्किट हो गया पूरा कंप्लीट। अब जो है हमें फिर से एक टू पॉइंट फाइव का वायर लेना है। तो जो है हमें इस तरह से दो लूप बना लेनी है और यहाँ पे जोड़ना है इसे। तो चलिए यहाँ पे जोड़ते हैं। तो देखिए हमको इतना वायर जोड़ के इसे छोड़ देना है। अभी क्या करना है, अब हमें आना है ओल्ड मीटर पे। ये देखिए हमारा ओल्ड मीटर है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए ओल्ड मीटर, तो इस पे आना है। और इस वाले पॉइंट पे देखिए मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ। तो इस वाले पॉइंट पे क्या करना है आपको, इस तरह के जो है दो वायर लेना है, एक छोटा सा टुकड़ा लेना है और एक थोड़ा सा लंबा लेना है, क्योंकि हमारा ये ओल्ड मीटर को भी करंट देना है ओल्ड देखने के लिए कितना आ रहा है वोल्टेज। तो इसको नट को खोलना है और इस तरह से यहाँ पे इसको लगा देना है और इसको भी जो है पानी की मदद से टाइट कर देना है। ठीक है, अब ये छोटा सा जो टुकड़ा बचा है तो हमारा जो इंडिकेटर है, ये देखिए जो यहाँ पे इंडिकेटर लगा है यहाँ पे ये ऑन का, तो इसे एक वाले किसी भी एक पॉइंट पे लगा देना है। तो मैं इस वाले पॉइंट पे लगा देता हूँ इसको। आप जो है ये वाले वायर को क्या करना है, हमारा जो ये वाला जो वायर बचा है इसके साथ का, इसको लेना है और इसमें जोड़ना है इस तरह से। और इसको जो है ये हमारा जो कनेक्टिंग कनेक्टर प्लेट है तो उसको इस वाले पॉइंट पे जोड़ना है यहाँ पे, यानी कि यहाँ से तीसरे नंबर पे देखिए एक दो और तीन, इस वाले पॉइंट पे जोड़ना है और टाइट कर देना है।
ये हो गया हमारा फेज़ का वायरिंग, ठीक है। अब हमें जो है कैपेसिटर की वायरिंग करना है और इसको न्यूट्रल पॉइंट का सर्किट देना है। तो सबसे पहले जो है हम अब एक जो है स्टार्टिंग कैपेसिटर जो है यहाँ पे देखिए, ये स्टार्टिंग कैपेसिटर का एक वायर ले लेना है यहाँ से और इसको जो है पहले छील देते हैं हम यहाँ से अच्छे से। रनिंग कैपेसिटर का जो है आपको पहले वाला पॉइंट लेना है और दोनों को देखिए स्टार्टिंग और रनिंग वाले को एक में मिला देना है यहाँ पे इस तरह से। और जो है इसको ये जो हमारा कनेक्टर दिख रहा है यहाँ पे, ये जो दिख रहा है आपको यहाँ से ये नट को खोलना है। देखिए इस वाले पॉइंट को यहाँ से देखिए बीच वाला, इसके जो हमने लगाया है यहाँ पे कॉमन वाले के बाजू में, ये हमारा जो है येलो वाला बनता है वायर मोटर के अंदर, और इसको जो है यहाँ पे दोनों को लगा देना है इस तरह से और जो है टाइट कर देना है इस तरह से।
अब हमें देखिए स्टार्टिंग कैपेसिटर का एक वायर लेना है, ये वाला सफ़ेद वाला, और देखिए हमारा जो पुश बटन है इस पर लगाना है। तो यहाँ पे देखिए दो पॉइंट है, तो आप किसी भी दो पॉइंट पे से एक में लगा सकते हैं। तो मैं ऊपर वाले पॉइंट पे लगा रहा हूँ और इस तरह से जो आपको नट को टाइट कर देना है वायर लगाने के बाद।
ये देखिए हमारे पास रनिंग कैपेसिटर की एक वायर बची है, तो इसको क्या करना है, एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेना है इस तरह से और यहाँ पे लगाना है और पेंचेस की मदद से इसको जो है अच्छे से टाइट करना है इस तरह से। और अब जो है ये वाला जो पॉइंट देख रहे हैं ये वाला, इस वाले पॉइंट पे लगाना है जो हमारा रेड वायर बनता है ये मोटर का, और यहाँ पे इस तरह से लगा देना है और इसको जो है टाइट कर देना है इस तरह से। अब इसका जो है एक लूप बचता है यहाँ पे, ये हमारा न्यूट्रल पॉइंट हो रहा है, तो उसको एक और वायर का टुकड़ा लेना है इतना लंबा देखिए, और यहाँ पे इसको जो है पेच मार देना है इस तरह से। और इसको जो है हमारा ये वाला जो पॉइंट खाली बचा है यहाँ पे लगा देना है। तो देखिए जो हमारा ये है यहाँ की वायरिंग जो है पूरी कंप्लीट होगी। अब हमारे पास एक वायर बचा है अभी भी न्यूट्रल, तो उसको क्या करना है, अब इसको न्यूट्रल को हम यहाँ से छोड़ देते हैं। हमारा जो है ओल्ड मीटर देखिए, जो हमारा ओल्ड मीटर था ये वाला, तो इसका एक जो पॉइंट बचा है यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको एक वायर कनेक्ट कर देना है। तो चलिए जो है मैं यहाँ पे एक वायर जो है कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये है मेरे पास वायर और इसको जो है अच्छे से टाइट कर देना है। अब देखिए आपको क्या करना है, इसको जो है इस वायर को बीच में से यहाँ से काट लेना है इतना, तो मैं यहाँ से ऐसे काट लेता हूँ और इसको छील देना है और इस इस टुकड़े को भी छील देना है और ये दोनों को जो है एक में कर देना है यहाँ पे।
और यहाँ पे देखिए जो हमारा एलईडी पॉइंट था, एलईडी पॉइंट का एक जो गाला बचा था यहाँ पे लगाना है इस तरह से, और जो इस, इसको स्क्रू को जो है टाइट कर देना है। फिर उसका जो है दूसरा सिरे को छीलना है। आप जो है हमारा ये वाला जो वायर बचा है न्यूट्रल, और ये इसको जो है एक में मिला देना है। और जो ये वाला जो पॉइंट बचा है स्टार्टिंग बटन का, यहाँ पे लगा देना है इस तरह से। तो दोस्तों जो हमारा वायरिंग है वो पूरा कंप्लीट हो गया। तो देखिए वायरिंग कैसे किया है मैंने आपको मैं समझा देता हूँ। तो ये हमारा फेस पॉइंट है, तो यहाँ से देखिए एक 2.5 का वायर निकल के जा रहा है एमसीबी के इस वाले पॉइंट से, और दूसरे पॉइंट से बाहर निकल के देखिए इस तरह से यहाँ पे निकल के जा रहा है एम्पियर मीटर में इस वाले पॉइंट पे। फिर यहाँ से एम्पियर मीटर में से होते हुए फिर यहाँ से निकल रहा है फेस वायर, और यहाँ से निकल के जा रहा है हमारा ये तीसरे नंबर पे। देखिए यहाँ से जो है एक दो तीन, ये तीसरे नंबर के पॉइंट पे, ठीक है। और यहाँ से फिर एक लाल वायर निकल के जो जा रहा है हमारा, ये जा रहा है ओल्ड मीटर में। ये ओल्ड मीटर में से एक वायर निकल के जा रहा है इंडिकेटर को फेस वायर, और ये एक फेस इसको मिल जा रहा है मीटर को, ठीक है। तो ये यहाँ तक आ गया आपके समझ में। अब आते हैं कैपेसिटर की तरफ। तो हमारी जो है रनिंग, ये हो गया हमारा रनिंग कैपेसिटर और ये हो गया स्टार्टिंग कैपेसिटर। तो इसकी भी जो है दो वायर है और इसकी भी जो दो वायर है। तो आपको इसकी एक वायर ले लेनी है स्टार्टिंग कैपेसिटर की, और एक रनिंग कैपेसिटर की एक वायर लेनी है, और उसको देखिए बीच वाले को दोनों को मिला के बीच वाले में इस वाले बीच वाले पॉइंट पे लगा देना है, जो कि हमारा मोटर का येलो वाला बनता है, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारी इसकी एक वायर बचती है जो कि स्टार्टिंग वाले कैपेसिटर की है, तो वो एक वायर को जो है यहाँ से लेके आना है और स्टार्टिंग वाले बटन पे यहाँ पे लगा देना है, पुश बटन पे, ठीक है। ये पुश बटन है हमारा हरे वाला। और इसका जो है फिर ये इतना हो गया कंप्लीट। फिर आना है हमको रनिंग कैपेसिटर पे, और यहाँ पर देखिए इसका जो एक वायर बाकी रहता है अभी भी, तो हमारा जो ये वायर को यहाँ पे जोड़ देना है, इसको एक वायर टुकड़ा लगाना है न्यूट्रल वाला, और ये हमारा जो है रेड वाला बनता है वायर मोटर का। और फिर उसका टुकड़े को थोड़ा सा आगे लेके यहाँ पर एक न्यूट्रल पॉइंट बाकी था हमारा, ये फेस के बाजू वाला, यहाँ पे जोड़ देना है और उसको एक और वायर कनेक्ट करना है, और यहाँ पे लाके देखिए बटन के इस वाले पॉइंट पे लगाना है। ये हो गया न्यूट्रल पॉइंट, और यहाँ से ये कनेक्ट होता है, जब पुश दबाते हैं तो ये दोनों आपस में मिल जाते हैं यहाँ की सर्किट, यानी कि जैसे यहाँ पे दो जोड़े हुए हैं ना, तो ये और ये आपस में मिल जाते हैं, तो वो घूम फिर के एक ही सर्किट होता है, ठीक है। और ये देखिए फिर यहाँ से आपको एक टुकड़ा लेना है वायर का और यहाँ तक लगा देना है इंडिकेटर तक, और ये फिर इंडिकेटर के पास से एक वायर का टुकड़ा लेना है न्यूट्रल वाला, और यहाँ पे ओल्ड मीटर में लगा देना। तो इस तरह से देखिए वायरिंग पूरा ये कंप्लीट हो गया। अब मैं जो है इसको कस्टमर के वहाँ पे फिट करता हूँ और फिर आपको जो है इसका ऑन करके दिखाता हूँ हमारा पैनल जो है काम कर रहा है या नहीं।
दोस्तों कस्टमर के यहाँ पे जो है मैंने पैनल को फिट कर दिया और इसमें वायर कैसे लगाया मैंने आपको बता देता हूँ। जो लेफ्ट साइड में आप नीला और लाल देख रहे हैं वो न्यूट्रल फेस है। देखिए ये न्यू ये फेस और ये एक न्यूट्रल है। और ये हमारी मोटर की जो केबल है ये हो गया उसका कॉमन ब्लू वाला वायर और ये बीच की हो गई येलो वाली जो कि स्टार्टिंग है, राइट में जो है ये लाल वाली, लास्ट में जो है ये हो गया हमारी रनिंग वाली। ठीक है, तो अब इसका जो है हम पैनल को ढक्कन लगा के इस तरह ग्रिप लगा के इसे लॉक कर देते हैं। अब चलिए मोटर को ऑन करते हैं। सबसे पहले जो है हमें एमसीबी को इस तरह से ऊपर करना है, एक बार पुश बटन दबाना है और ये देखिए जो हमारा मोटर है वो ऑन हो गया। तो इस तरह से आपको वायरिंग करना है। अब चलिए मैं मोटर को ऑफ कर देता हूँ। अगर दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक share subscribe जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।